बीजेपी सांसद रमाद देवी ने राहूल गांधी पर हमला बोला है उन्होंने कहा कि संसद में फ्लाइंग किस का जो मुद्दा उठाए उस पर निशाना साधा राहूल के आच्रेंट पर सवाल उठाए कॉंग्रूस नेता सुप्रिया प्रीनेट ने भी पलटवार किया है वो लास्ट में फ्लाइ किस देने की बात हुई यह बत्यमी जी का हद हो गया क्या आदमी फ्लाइ किस हाउस में किसको दे रहा है यह तुम्हारा लभर को ही बैठा हुआ है जहां जाता है वहाँ अपना मना हो यह हाउस हाउस है हाउस में बैठने वाले एक प्रतिनिदी बन किया है जनता का सेवा करने के लिए है तुम्हारा फ्लाइ किस लेने के लिए नहीं है एक तो बत्तमी जी किया बात में और प्रवारत का सदन है आपकी नोटंकी का अखाड़ा नहीं है अपनी बेकार की एक्टिंग और जूठा अक्रोश बंद कर दीजिए मणीपुर पर बात हो रही है हर वक्त मुद्दे से बर्गलाने की मुद्दे से भटकाने की कोशश बंद कर दीजिए दम है तो मणीपुर पर बात करिए बेवकुफी का आपने वहाँ पर भाशर दिया और अभी फैक्ट चेक करूँगी मैं और बताऊंगी कैसे आप वीपी सिंग की सरकार में शामिल थे समर्थन दे रहे थे जिन वाक्यों को आपने गिनाया तब आपके लोगों ने कुछ ठी लिखकर बोला था कैसे उस अंदोलन को कुछला जाना चाहिए मुस्लिम लीग के साथ जिन्ना की मुस्लिम लीग के साथ मिलकर सरकारे चला रहे थे इनको क्या लगता है इनके जूटे आक्रोश से इतिहास बदल जाएगा स्मृती रानी अपनी बेकार की बाते बंद करे 78 दिन तक जो बोल नहीं पाया उसको कोई नयतिक अधिकार नहीं है सदन में बोलने का